Hello everyone, my name is Yash Maheshwari and welcome back to my YouTube channel. So भाई बधाइयां हो 2022-2023 वाले बच्चों के लिए जो अभी क्लास ट्वेल्थ में गए हैं, उनका स्पेसिमेन पेपर CISCE के द्वारा आ चुका है उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे। So in this video will be analysing this specimen paper for 2022-23 batch and इसमें इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट हैं, क्या-क्या चेंजेस हुए हैं हमारे नए स्पेसिमेन पेपर में, क्या पैटर्न में चेंज है। बिकॉज लास्ट ईयर जो क्वेश्चन, अ, पेपर था, जो पैटर्न था वो टू टर्म्स वाला था। TERM-1 जिसमें एमसीक्यूज आए थे, TERM-2 जिसमें पूरा, अ, इलेबोरेटिव पेपर आया था। But this time there is only one paper और एक ही पेपर आपको देना है। तो इस पेपर को एनालाइज करेंगे, पिछले साल से कंपेयर करेंगे और उससे भी जो एक साल पहले जब हमारा पूरा पेपर आता था उससे भी कंपेयर करेंगे। So let's start this video and before starting this I would also want to tell you कि हमारे माहेश्वरी क्लासेस एप्लीकेशन पे बहुत सक्सेसफुली क्लास ट्वेल्थ की हमारी क्लासेस चल रही हैं और जिन बच्चों ने भी अभी तक रजिस्टर नहीं किया है जल्दी से रजिस्टर कर लीजिए भाई। वहां पे डेली के डेली लाइव क्लासेस चल रही हैं, प्रॉब्लम सॉल्यूशंस हो रहे हैं। कैलकुलस हम लोग बहुत जल्दी स्टार्ट करने वाले हैं, तो कैलकुलस जो बहुत इंपॉर्टेंट है, अराउंड 32 मार्क्स का आएगा आउट ऑफ दिस 80 मार्क्स का पेपर, वो भी हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। तो उसको जल्दी से एनरोल कर लीजिए अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं किया है तो। आपको इस कोर्स में लाइव क्लासेस मिलती हैं जिसमें आप अपने डाउट्स देन एंड देयर पूछ सकते हो, आपको study material मिलता है, आपको एमसीक्यूज मिलते हैं, आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट बोर्ड क्वेश्चंस मिलते हैं, जिसका हमारा पिछले 2-3 साल में अगर पास्ट रिकॉर्ड देखा जाए तो सेम टू सेम क्वेश्चंस आते हैं हमारे एमसीक्यूज से, गेस्ट पेपर से, मोस्ट इंपॉर्टेंट बोर्ड क्वेश्चन से सेम टू सेम क्वेश्चंस आते हैं बोर्ड के पेपर में भी। सो, अगर आपने अभी तक नहीं तैयारी करनी शुरू की है तो भाई जल्दी से तैयारी शुरू कर दो। ISC mathematics में बेस्ट कंटेंट आपको इस चैनल पे मिलेगा और आपका हाथ अभी पकड़ूंगा, बोर्ड तक पकड़ के चलूंगा और बोर्ड के बाद तक आपका जो भी हेल्प हो पाएगी, जिस भी तरीके से हेल्प हो पाएगी, वो सारी हेल्प करूंगा। मोर ओवर मैं अपने यूट्यूब चैनल पे, engineer yash maheshwari YouTube channel पे आपके लिए वीडियोस भी और ज्यादा अब डालना शुरू कर दूंगा class 12 mathematics के लिए। तो अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपको बहुत सारा कंटेंट यहां पे मिलेगा। और अगर लाइव क्लासेस आपको चाहिए, आपको डाउट सेशंस चाहिए कि आपके डाउट्स क्लियर हो, तो भाई माहेश्वरी क्लासेस एप्लीकेशन पे जाके कोर्स में रजिस्टर कराओ, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है। चलिए let's come back to this paper. So क्या है इस पेपर में, ये कैसा पेपर है भाई? इस पेपर को जब मैंने पहली बार देखा ना तो देख के लगा कि यार ISC वालों ने लेवल इंक्रीज कर दिया है। सो, पिछले 2-3 साल से जो पेपर आ रहा था वो बहुत अच्छा पेपर नहीं था, मॉडरेट पेपर था, लेकिन इस बार का जो पेपर है ना भाई, ये जो पेपर है ये बहुत जबरदस्त पेपर है, कॉन्सेप्चुअल पेपर है, सेम वैसा ही है जैसा CBSE का आता है। तो CBSE के लेवल वाले का जो, जो CBSE का लेवल है उस लेवल का ये क्वेश्चन पेपर है। मैं हमेशा से मानता हूं कि CBSE का जो क्वेश्चन पेपर आता है उसका लेवल अच्छा होता है, उसका लेवल बेहतर होता है ISC से। पर इस बार ISC पीछे नहीं है भाई, ISC ने जो मैथ्स का पेपर बनाया है बहुत ही जबरदस्त पेपर बनाया है, जबरदस्त एप्लीकेशन बेस्ड कॉन्सेप्चुअल पेपर, जिसमें आपके अगर कॉन्सेप्ट्स नहीं क्लियर होंगे, अगर आप रट्टा मारोगे तो भाई एक भी क्वेश्चन आंसर नहीं कर पाओगे। सारे कॉन्सेप्ट्स आपके बिल्कुल क्लियर होने चाहिए, जबरदस्त प्रैक्टिस होनी चाहिए आपके क्वेश्चंस की, क्योंकि जो ये पेपर है ये मॉडरेट से डिफिकल्ट है, इजी वाला पेपर नहीं है। और अगर स्पेसिमेन पेपर ऐसा आया है तो डेफिनेटली जो आपका बोर्ड का 2023 का पेपर आएगा वो भी काफी खतरनाक पेपर आने वाला है। इसके लिए ये आपको यहाँ पे एक वार्निंग दे रहा हूं, एक अलर्टनेस दे रहा हूं कि भाई अलर्ट हो जाओ, पेपर मुश्किल आने वाला है इस बार क्लास ट्वेल्थ का। पर टेंशन की बात नहीं है भाई, हम हैं आपके साथ, तो पेपर को इजी बनाने की पूरी पूरी कोशिश की जाएगी। So section A, which is of 65 marks. So paper is divided into three sections, section A, section B, section C. Section A has, uh, section A is of 65 marks. Uh, then section B and section C mein you have to do only one section, either you do section B or you do section C. Now most of the students have this question, क्या सर सेक्शन C सिर्फ कॉमर्स वाले बच्चे कर सकते हैं या क्या सिर्फ सेक्शन B साइंस वाले बच्चे कर सकते हैं? ना बेटा, ऐसा जरूरी नहीं है। You can attempt section B as well as you can attempt section B, science वाले can attempt section C and commerce वाले can attempt section B. So उससे फर्क नहीं पड़ता आप साइंस से हो आप कॉमर्स से हो, बट जो सेक्शन C है that, uh, that comprises of basically commercial maths. Section B जो है वो साइंटिफिक मैथ्स जिसमें वेक्टर थ्री डी आता है, ये सेक्शन बी में आता है। सो साइंस वाले बच्चे हो या कॉमर्स वाले बच्चे हो, मैं आपसे यही बोलूंगा कि भाई इस पेपर को जब देने जाओ तो सेक्शन सी करो। सेक्शन सी ज्यादा इजियर होता है और ज्यादा स्कोरिंग होता है, वहां पे मार्क्स कटने की कोई गुंजाइश ही नहीं होती है। तो section C which is of again 15 marks, वो 15 मार्क्स आपके पक्के हो जाते हैं अगर आपने सेक्शन सी मजबूती से तैयारी कर ली है उसकी। तो, तो सेक्शन सी की तैयारी करके रखनी है भाई। सेक्शन ए जो कंपलसरी पार्ट है, जो सबको देना ही देना है, इस सेक्शन ए में इट इज ऑफ 65 मार्क्स। अब इस 65 मार्क्स में क्या-क्या चीजें हैं ये देखते हैं। तो सबसे नई चीज जो ICSE और ISC पेपर्स में इस बार देखी गई है दैट इज एमसीक्यूज। 15 मार्क्स के एमसीक्यूज, अ, लाए गए हैं और एक नंबर का एक एमसीक्यू है, सो अराउंड 15 एमसीक्यूज हैं which will, uh, be of total 15 marks. These MCQs are very tricky, ये सारे एमसीक्यूज जो हैं ये ट्रिकी हैं और अगर इनका लेवल देखा जाए तो ये कुछ कुछ लेवल CUET के लेवल का है। जैसे CUET के पेपर आ रहे हैं उसका जो लेवल पूछा जा रहा है वैसे ही लेवल का पेपर है, वैसे ही लेवल के एमसीक्यूज क्वेश्चंस हैं आपके अलग-अलग चैप्टर से। तो आपको हर चैप्टर में जो क्वेश्चंस कर रहे हैं वो तो करने ही करने हैं, एमसीक्यूज की भी जबरदस्त प्रैक्टिस करनी है। जो मेरा study material है उसमें अपन एमसीक्यू भी दे रहे हैं और एमसीक्यू भी करा रहे हैं, राइट। सो एमसीक्यू में दिक्कत क्या है? एमसीक्यू में दिक्कत यह कि जो क्वेश्चंस हैं और जो उसके सॉल्यूशंस हैं, जो उसके, वन ए बी सी डी जो उसके ऑप्शंस दिए हैं वो सारे ही ऑप्शंस ऐसे लगेगा आपको कि जैसे बहुत नियर है, आपको लगेगा ये भी ए भी सही है, बी भी सही है, सी भी सही है, डी भी सही है। उसमें से जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आपको एमसीक्यू मार्क करना है, ऑप्शन मार्क करना है, वो ढूँढने में थोड़ा सा ट्रिकी है। तो बस ये चीज यहाँ पे मुश्किल कर दी गई है, क्योंकि आपको जो क्वेश्चन दिया हुआ है उस क्वेश्चन में जो आपको ऑप्शंस दिए हैं वो सारे ऑप्शंस आपको लगेगा कि भाई हाँ सब बहुत नजदीक के ऑप्शंस हैं, इनमें से कोई भी ऑप्शन सही लग रहा है, सारे ही सही लग रहे हैं, और उसमें से आपको करेक्ट आंसर चूज करना है, तो इसलिए ये थोड़ा सा ट्रिकी है। Then we have 2 marks के 5 questions, so that will be 10 marks. Then 4 marks के 4 questions, that will be of 16 marks, and 6 marks के 4 question, that will be of 24 marks. So ये वही पैटर्न है जो हम लोग, अ, करते थे 21-22 में। So 21-22 में जो पैटर्न चलता था, मतलब इस साल से पहले वाले सेशन में, इस साल से मतलब इससे पहले जो सेशन था उसमें दो टर्म्स थे, TERM-1 TERM-2, उससे पहले जो टर्म था वो वाला जो पैटर्न है ये वही वाला पैटर्न है। 80 मार्क्स का पेपर है, 20 मार्क्स के आपके इंटरनल प्रोजेक्ट के बेसिस पे मिलेंगे। हम प्रोजेक्ट की भी तैयारी कराते हैं, प्रोजेक्ट में भी हेल्प कर देते हैं हमारी Maaheshwari Classes एप्लीकेशन पे, तो वहां पे प्रोजेक्ट की अगर आपको हेल्प चाहिए, प्रोजेक्ट से रिलेटेड कोई दिक्कत है तो वहां पे हेल्प कर सकते हैं भाई, राइट। सो ये जो स्पेसिमेन पेपर दिया है इसमें जो ये 6 मार्क्स वाले क्वेश्चंस हैं ये भी क्वेश्चन मॉडरेट हैं और डिफिकल्ट है, मॉडरेट से डिफिकल्ट वाले लेवल के दिए हैं, इजी क्वेश्चंस नहीं दिए हैं। और ये जो 4 मार्क्स के होते हैं ये तो भाई हमेशा ही तगड़े क्वेश्चंस होते हैं, टेढ़े होते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं होते। हाँ, ये जो टू इंटू फाइव, ये जो दो दो नंबर के 5 क्वेश्चंस दिए हैं 10 मार्क्स के, ये इजी क्वेश्चंस हैं, इसमें कोई बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। डायरेक्ट फॉर्मूला आप अप्लाई करोगे और डायरेक्ट आपका आंसर आएगा, right. So this is all about section A. तो बहुत मेहनत करनी पड़ेगी इस बार, बहुत अलग तरीके से तैयारी करनी पड़ेगी, क्योंकि जो डिफिकल्टी लेवल है पेपर का भाई वो इंक्रीज कर दिया है, और स्पेसिमेन पेपर में अगर इंक्रीज कर दिया तो डेफिनेटली आपका जो इस बार का पेपर आने वाला है वो काफी ट्रिकी आएगा। आपको बेहद घंघोर तरीके से तैयारी करनी पड़ेगी, इन डेप्थ जाके आपको सारे कॉन्सेप्ट समझने पड़ेंगे। Then if you talk about section B and section C, so section B or section C, either you have to attempt section B or you have to attempt section C. Each section will be of 15 marks. मेरे हिसाब से सेक्शन सी करिए, लेकिन सेक्शन बी भी पढ़ के रखिए, क्योंकि अगर आके चल के आपको यूनिवर्सिटी के एंट्रेंस exams देने हैं तो वहां पे आपको वेक्टर थ्री डी पढ़ना पड़ेगा और उससे बहुत जबरदस्त तरीके से पूछा जाएगा। सो अगेन सेक्शन बी और सेक्शन सी दोनों ही सेक्शंस में आपके पास फिर से एमसीक्यूज आए हैं, 1 मार्क्स के 5 एमसीक्यूज आए हैं आपको, तो 5 एमसीक्यूज आपको यहां पे भी आंसर देने होंगे। Again these MCQs are tricky, these are not easy, these are not direct questions. आपको यहां पे थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा तभी आप इनका आंसर दे पाएंगे। Then you have 2 marks का 1 क्वेश्चन एंड 4 मार्क्स के 2 क्वेश्चंस। These 4 marks के 2 क्वेश्चंस आर लेंदी क्वेश्चंस, जो बड़े-बड़े वाले क्वेश्चंस हैं जिसका सोल्यूशन बहुत लंबा होता है, 1-2 पेज का, ये वो वाले क्वेश्चंस हैं, राइट। सो सेक्शन बी और सेक्शन सी को देखा जाए तो ये 15 मार्क्स आप आराम से गेन कर सकते हैं। तो मैंने सेक्शन सी देखा, सेक्शन बी देखा, उनका लेवल वही है जो पहले आता था। तो ये 15 मार्क्स बोर्ड कह रहा है कि भाई ले लो, ये जो आता है ये मॉडरेट और इजी वाले लेवल पे आता है, सो ये डिफिकल्ट वाले लेवल पे नहीं आ रहा, मॉडरेट से easy section B section C है।
लेकिन जो सेक्शन ए है भाई वो इस बार मॉडरेट है और डिफिकल्ट लेवल वाला है, मॉडरेट एंड हार्ड। तो ये इजी वाला तो बिल्कुल भी नहीं है। सेक्शन ए 65 मार्क्स जो आपके आने वाले हैं वो तभी आएंगे जब आपने मजबूती से पढ़ाई की है, दम लगा के तैयारी की है। सो प्रोबेबिलिटी के बहुत सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं और अलग-अलग टॉपिक से क्वेश्चंस आए हुए हैं। किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस आए हैं ये अभी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। और अगर आप चाहते हैं कि आ, भाई इसका सोल्यूशन भी मैं यहाँ पे इसको सॉल्व कर दूं तो नीचे वीडियो के कमेंट लिख के ज़रूर बताइएगा, मैं इसको ज़रूर सॉल्व करूंगा। और अगर आपकी कोई प्रॉब्लम्स हैं या आपकी कोई क्वेरीज हैं, आप पूछना चाहते हैं तो वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताएं, हम उसका आंसर देने में बिल्कुल देर नहीं करेंगे, तुरंत के तुरंत आपको आंसर देंगे। So I hope this video will be informative to you, will be, uh, useful for you for your preparations for 2023 board examination. Till then, take care. God bless you all. Bye-bye. Jai Hind. I'm signing off. Bye.